हेलो गाईस वेलकम टो माई यूटूब चैनल टैग बाउंक है तो गाईस आज की वुडियो होने वाली काफी जदा यूज़फूल एंड इंट्रेस्टिंग क्यूंकि आज की वुडियो मैं आप लोगों बताने वाला हूँ कि आप अपने वियो आई 12 जी के फोन में किसी भी आप को हाइड कैसे करेंगे तो गाईस आपके जो होम इसकीन पर होते हैं जितने भी अप्लिकेशन होते हैं सबको अगर आप हाइड करना चाहते हैं सबको कर सकते हैं या आप अगर गेम को हाइड करना चाहते हैं फेस्बूक को हाइड करना चाहते हैं या किसी बैंकिंग से रिलेटर application को hide करना चाहते हैं अपने home screen से तो उनको भी hide कर सकते हैं तो guys इसके लिए आपको अपने play store से किसी भी application को install करने की जरूरत नहीं आप अपने settings से ही किसी भी app को hide कर सकते हैं और उसको unhide भी कर सकते हैं और जिन application को आपने hide कर दिया है उनको आप कैसे open करें तो आज की वीडियों हम सब यही जानेगे तो finally guys वीडियो के end तक बने रही हैगा वीडियो को बिल्कुल भी skip ना करना तो finally guys वीडियो में आगे पर इंस पाले आप लोगों सिक छोटी सी request है अगर आप हमें जो YouTube पे पहली बात देख रहे हैं था हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं अगर आपको वीडियो यूजपूल लगते थी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा तो चलिए फटा-फट वीडियो को सुरू करते हैं तो finally guys आप लोग देख सकते हम लोग आचके इपने व्यूवाई 12G के मॉबाइल इसकी पे अब guys यहाँ पे आप लोग देखेंगे काफी ज़दे application आप लोगों को नजर आ रहोंगे यहाँ पे WhatsApp, Facebook, Instagram, Google फे कोई भी application मैंने hide नहीं किया है तो मैं सबको अभी hide करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ guys किसी भी application को hide करने के लिए आपको अपने phone में i-manager को open कर लेना है जो कि हर एक vivo के phone में i-manager app होता है i-manager को आप open कर लेजिए open करने के बाद आप लोग देखेंगे कुछ ऐसा interface तो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे आप लोगों को दिखाए देगा app encryption का option app encryption वाले option पे आप लोगों को click कर देना है guys जैसे इस option पे click करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को password डाने के लिए कहेगा अगर आपने password नहीं बनाया हुए तो password बना लिजे अगर password आपने already बना चुके हैं तो यहाँ पर password इंटर कर सकते हैं तो चलिए हम यहाँ से अपना जो भी password बनाया हुए है आप हम simply enter कर देते हैं इंटर करने बाद आप लोगों को बता देते हैं आप क्या interface खुलता है और इसके बाद क्या करना होता है यहाँ पर हम जो इंटर कर चुके हैं अब जो हम done finally कर देते हैं और done करने बाद आप लोगों को hide app or encryption का option मिल जाएगा अटर चली हम कर देते हैं यहाँ पर देखेंगे hide app encryption आप लोगों को करदेना है जैसे hide app ओले option पर आप लोग division काफी पर आप कर देते हैं यहां पर आप गूगल पे को हाइड कर दिया, जिस्ट वन किलिक करना है, आप लोगों को एपलिकेशन हाइड हो जाते हैं, यहां आप देख सकते हैं, फोन पे को भी हमने कर दिया, और यहां से कुछ और अपलिकेशन को हाइड कर दे रहे हैं, जिससे कि यहां पे आप लोगों को फता चले क कि हाँ application हाइड हो चुके हैं कुछ ज़्यादा application को हाइड कर देंगे तो अच्छा रहेगा mx player को moj को instagram को google page को लोग को और जो जो शैप है यहां पर काफी ज़्यादा application थे सब को हमने हाइड कर दिया और facebook को हमने हाइड कर दिया और फानले का इस ऊपर की तो भी password भागए तो इसको भी आन कर सकते हैं तो view hidden apps को आप जब यहाँ पे आन कर लेंगे तो इनको open करने में बहुत ही असानी होती है आप देखेंगे हमने view hidden apps को hide किया है और यहाँ पे सभी application नहीं आ रहे होंगे जिन एप्राइशन को आपने हाइड़ या उपन करने के विए आपको दो फींगर अपने डीस स्लाइड लायड करना है उपर की तरफ एक साथ करेंगे तुरंत सारेंगे चाछए feito जितने हैह आप आपको दो फिंगर ऊपर की तरफ ड्राइव करना यानि स्लाइड करना आए दो फिंगर एक साथ करना ध्यान रकना गाइस इसके बाद पासवर्ड इंटर करना और सभी एप्लिकेशन आ जाएंगी जितने भी एप्लिकेशन को अपने हाइड कर रखा है तो फानली गाइस इस पसंद आए वीडियो यूजभू लगीद वीडियो को लाइक कर सकते हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं